तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर हम स्पेक्स वाइज कंपैरिजन करने वाले हैं OnePlus 9RT को Xiaomi के 11T Pro smartphone से। एंड गाइज ये दोनों ही स्मार्टफोन की जो प्राइसिंग है ना, लॉन्च से पहले ही मैं वीडियो बना रहा हूँ Xiaomi 11T Pro के, तो यहाँ पर सिमिलर सी रहने वाली है ऑफर्स वगैरह के बाद में। लेकिन गाइज फाइनली काफ़ी ज़्यादा टक्कर के स्मार्टफोन्स हो जाते हैं बिकॉज यहाँ पर स्पेक्स जो है ना वो काफ़ी हद तक सिमिलर हो जाते हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हो कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, अगर आप बाई करना चाहते हो दोनों में से किसी भी स्मार्टफोन को किसी भी पर्पज से, इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, जहां पर लास्ट तक मैं आपको कंफर्म बता दूंगा कि आपके लिए कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, बिकॉज हर एक की प्रायोरिटी अलग होती है। किसी को कैमरा अच्छा चाहिए, किसी को डिस्प्ले अच्छा चाहिए, किसी को गेमिंग करना है एंड किसी को चाहिए एक ऑलराउंडर सा फोन। तो सब कुछ डिटेल में जानने वाले हैं, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। हे गाइस, मैं हूं शिवम और आप देख रहे हो TechHelper Shivam YouTube channel. Video को स्टार्ट करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आओ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले हम बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी से ना, तो दोनों ही फोन्स का जो वेट है वो लगभग सिमिलर सा रहने वाला है। यहाँ पर आपको 204 से 205 ग्राम के करीब ये दोनों ही फोन्स देखने को मिलते हैं, जो कि काफी इंटरेस्टिंग है। एंड गाइस अगर बात करें डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी को लेकर, तो भाई वो भी लगभग सिमिलर मिलती है, क्यों? क्योंकि दोनों ही फोन्स का बैक साइड यहाँ पर ग्लास पैनल के साथ आता है एंड दोनों ही फोन्स में आपको मेटल फ्रेम देखने को मिलते हैं साइड्स में, तो जो काफी इक्वल हो जाता है एंड दोनों ही प्रीमियम बैक साइड पैनल के साथ आते हैं, ये कह सकता हूँ। लेकिन गाइस अगर आपको डिजाइन वाइज चूज करना है कि कौन सा फोन हमें लेना है, तो वो आपकी चॉइस हो सकती है। जहां पर OnePlus 9RT दो कलर ऑप्शन के साथ में आता है, हैकर ब्लैक एंड एक सिल्वर कलर ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि काफी कमाल का लगता है। और वहीं पर अगर Xiaomi के 11T Pro smartphone की बात करें तो आपको एक काफी कमाल का मैजिकल कलर देखने को मिलता है, जिस पर लाइट्स पड़ती है ना तो आपको काफी अलग अलग कलर देखने को मिलते हैं, काफी अलग अलग कलर फ्लेयर होते हैं। जैसे कि आपको ब्लू देखने को मिलता है, आपको हल्का पिंक भी देखने को मिलता है, ग्रीन भी मिलता है, काफी सारे अमेजिंग कलर देखने को मिलते हैं। तो भाई ये जो कलर हो जाता है ना वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो कह सकता हूँ कि भाई अगर आपको एक अतरंगी डिजाइन चाहिए आप 11T Pro के साथ जा सकते हो, आपको एक सिंपल प्लेन डिजाइन चाहिए, आपको मैट लुक चाहिए तो यहाँ पर आप OnePlus 9RT के साथ जा सकते हो। बाकी दोनों ही के बिल्ड क्वालिटी सेम है, वेट सेम है, तो आप चूज कर सकते हो डिजाइन वाइज। लेकिन अगर डिस्प्ले की बात करें तो दोनों फोन के डिस्प्ले में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलता है। जैसे कि अगर OnePlus 9RT के डिस्प्ले साइज की बात करें तो ये स्मार्टफोन आपको देखने को मिलता है 6.62 इंच डिस्प्ले साइज के साथ में, जो कि फुल HD plus resolution के साथ आने वाले एक E4 AMOLED panel है। गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन आपको डिस्प्ले के ऊपर देखने को मिलती है, 120 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिलता है, 300 हर्ट्ज के टच सैंपलिंग रेट का सपोर्ट देखने को मिलता है, 1300 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है एंड HDR10+ का सर्टिफिकेशन देखने को मिलता है गाइस। लेकिन हाँ, यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। वहीं पर अगर Xiaomi के 11T Pro smartphone की बात करें तो यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिल रहा है। सबसे पहले बता दूं, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है। और भाई Xiaomi की एक बहुत बड़ी कमी है कि AMOLED panel देती है, कितना भी फ्लैगशिप स्मार्टफोन हो लेकिन साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर ही देती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं देती है। लेकिन अगर बात करें तो Xiaomi 11T Pro का जो डिस्प्ले रहने वाला है, बाकी स्पेक्स बहुत ही कमाल के हैं। जैसे एक बड़ी साइज स्क्रीन देखने को मिलती है 6.67 इंच की फुल HD plus resolution के साथ आने वाला एक AMOLED panel है। लेकिन गाइज यहाँ पर आपको देखने को मिलता है HDR10+ का सर्टिफिकेशन, डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिलता है। एंड गाइज यहाँ पर आपको 800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, जो कि अप टू 1200 नीट्स तक जाता है। एंड गाइस ब्राइटनेस कमाल की मिलती है। उसके साथ में यहाँ पर आपको मिलता है गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन। एंड जो गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन है वो गोरिल्ला ग्लास 5 के कंपैरिजन में थोड़ा सा अच्छा होता है, स्ट्रॉन्ग होता है। तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको एक प्लस पॉइंट देखने को मिलता है। इसके साथ में भाई यहाँ पर आपको सेंटर में पंच होल कटआउट देखने को मिलता है। काफी सारे लोगों को ये ज़्यादा अच्छा लगता है एंड पर्सनली मुझे ना ये सेंटर पंच होल कटआउट ज़्यादा अच्छा लगता है in comparison to top left punch hole cutout. तो ये चीज़ एक अच्छी बात है, फ्लैट स्क्रीन दोनों ही फोन्स के साथ में। और अगर फाइनली बात करें कि किस फोन का डिस्प्ले अच्छा देखने को मिलता है, तो चाहे आप गेमिंग के पर्पज से देखो या फिर कंटेंट वॉचिंग करना है ना, तो उन सभी के लिए Xiaomi 11T Pro smartphone display काफी कमाल का हो जाता है। लेकिन भाई अगर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर चाहिए ही चाहिए ना, तो आप OnePlus 9RT के साइड जाना एक कमाल का ऑप्शन होगा। बाकी डिस्प्ले OnePlus 9RT का भी अच्छा है, जो कलर्स हैं वो अच्छे देखने को मिलते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ी सी चीज़ें ना ऐड कर दी गई हैं Xiaomi 11T Pro के डिस्प्ले में, जो कि उसको अच्छा बना देती है, जैसे डॉल्बी विजन का सपोर्ट, गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन, जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा आगे निकल जाता है। लेकिन भाई डिस्प्ले डिजाइन के बाद में अगर हम बात करें परफॉर्मेंस को लेकर, तो दोनों फोन में बिल्कुल सेम क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 888 वाला चिपसेट देखने को मिलता है। दोनों ही फोन्स में आपको DDR5 RAM, UFS 3.1 storage type देखने को मिलती है। गेमिंग ग्राफिक्स को संभालने के लिए दोनों फोन में एड्रेनो 660 GPU देखने को मिलता है। तो दोनों ही फोन्स में आप बहुत ही हाईली गेमिंग कर सकते हो। लेकिन गाइस एक डिफरेंस मैं आपको बता दूं कि हैवी गेमिंग करने के टाइम पे ना 888 थोड़ा सा हीट होता है एंड उसको ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर पाता है OnePlus 9RT। और वहीं पर अगर बात करें Xiaomi 11T Pro को लेकर ना, तो यहाँ पर थोड़ी सी हीटिंग देखने को मिलती है, थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलता है 9RT के कंपैरिजन में। तो ये एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, अगर आप बहुत हैवी टाइम तक गेमिंग करने वाले हो, लंबे टाइम तक, तो वहां पर कहीं ना कहीं OnePlus 9RT अच्छा परफॉर्म करता है। लेकिन Xiaomi 11T Pro थोड़ा सा हीट करता है, लेकिन उसके बाद में भी परफॉर्मेंस में कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा, अच्छी परफॉर्मेंस आपको निकाल कर देने वाला है। परफॉर्मेंस के बाद में अगर सॉफ्टवेयर की बात करें तो Xiaomi 11T Pro smartphone आता है MIUI 12.5 पर एंड Android 11 का सपोर्ट देखने को मिलता है। OnePlus 9RT भी Android 11 के साथ में आता है, लेकिन यहाँ पर आपको ऑक्सीजन OS देखने को मिलता है। लेकिन भाई क्योंकि अब ऑक्सीजन OS कलर OS के मिक्सअप के साथ में आ रहा है तो पुरानी वाली बात तो नहीं रही, लेकिन हाँ अभी भी MIUI 12 से तो ज़्यादा ही अच्छा है। MIUI 12 में काफ़ी सारे बग्स भी देखने को मिलते हैं, तो ये कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर वाइज आप चूज कर सकते हो कि भाई आपको ऑक्सीजन OS ही चाहिए, आपको एक ब्रांड वैल्यू ही चाहिए, या फिर आपको Xiaomi का 11T Pro का MIUI 12 चाहिए। बाकी गाइस ओवरऑल अगर बात करें परफॉर्मेंस को लेकर तो दोनों फोन लगभग से सिमिलर रहने वाले हैं, थोड़े बहुत का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है जो कि मैंने आपको बता ही दिया। परफॉर्मेंस डिस्प्ले डिजाइन के बाद में अगर हम बात करें बैटरी को लेकर तो यहाँ पर ना Xiaomi का 11T Pro smartphone बहुत ज़्यादा आगे निकल जाता है, because 5000 mAh की लंबी बैटरी दी गई है, 120 वॉट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलता है और 120 वॉट का ये फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है, जो कि फोन को 20 मिनट के अंदर 0 टू 100% चार्ज कर देगा, जो कि बहुत ही कम टाइम है। वहीं पर अगर बात करें OnePlus 9RT को लेकर 4500 mAh की बैटरी है, 65 वॉट का चार्जर है एंड गाइस ये जो स्मार्टफोन को 0 टू 100% 30 मिनट के करीब फुल चार्ज कर देगा। तो मेरे अकॉर्डिंग कहीं ना कहीं अगर बैटरी वाइज देखें ना, लंबी बैटरी मिलती है, लंबे टाइम तक गेमिंग करना है, फोन को जल्दी चार्ज करना है, उसके लिए Xiaomi का 11T Pro smartphone एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है।
कैमरा की बात करें तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ ना कि लॉन्च के बाद सैंपल देखने के बाद ही कुछ कह सकते हैं, लेकिन मैं कह सकता हूँ ऑन पेपर भी यहाँ पर जो OnePlus 9RT का कैमरा है वो थोड़ा सा अच्छा होगा, because यहाँ पर बैक साइड में ट्रिपल कैमरा लेंस दोनों ही फोन्स में दिए गए हैं। लेकिन जो OnePlus 9RT में प्राइमरी लेंस है वो है 50 मेगापिक्सल का IMX766 वाला सेंसर, इसके अलावा 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और लास्ट में 2 मेगापिक्सल का फालतू मैक्रो लेंस। और वहीं पर अगर हम Xiaomi 11T Pro smartphone की बात करें तो प्राइमरी लेंस 108 यानी 108 मेगापिक्सल का है, जो कि सैमसंग सेंसर है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा सोनी और सैमसंग सेंसर के अंदर। लेकिन इसके साथ में आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस देखने को मिलता है, तो अल्ट्रा वाइड शॉट्स आप OnePlus के अंदर ज्यादा अच्छे ले पाओगे। लेकिन अगर मैक्रो लेंस की बात करें तो वो आपको ज्यादा अच्छा देखने को मिलता है Xiaomi 11T Pro के साथ में, because 5 megapixel का मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है जो कि काफी अच्छा परफॉर्म करता है। और भाई अगर आपको मैक्रो कैमरा के लिए बेस्ट स्मार्टफोन चाहिए तो Xiaomi Redmi से अच्छा कोई भी ऑप्शन नहीं है, चाहे वो Redmi का Note 10 Pro हो, Pro Max हो जो कि 20,000 के करीब आता है, या फिर Xiaomi का 11T Pro हो। तो अब तक आप काफी ज्यादा कंफ्यूज हो गए होंगे कैमरा को लेकर, तो यहाँ पर क्लियर कर दूं कि भाई यहाँ पर Xiaomi के 11T Pro के साथ में OIS का भी सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, EIS का सपोर्ट है, एंड OnePlus 9RT के साथ में OIS का सपोर्ट देखने को मिलता है। तो ये एक अच्छी बात है कि भाई OnePlus 9RT के साथ में आप वीडियोग्राफी अच्छी कर पाओगे। लेकिन अगर इमेज की क्वालिटी की बात करें तो वहां पर भी बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होगा दोनों फोन के अंदर। तो अगर आप कैमरा वाइज एक बेस्ट स्मार्टफोन ढूंढ रहे हो, कैमरा के अंदर कोई कमी नहीं हो, OnePlus 9RT एक अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। लेकिन भाई Xiaomi 11T Pro के बैक साइड कैमरा से आप 8K तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, यहाँ पर आप 4K 60 FPS तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, लेकिन OIS का सपोर्ट नहीं है तो डेफिनेटली कह सकता हूं कि 8K और 4K देने का कोई मतलब नहीं बनता है, काफी ज्यादा स्टिकी वीडियोस रिकॉर्ड होंगी। लेकिन गाइस यहीं पर अगर बात करें ना OnePlus 9RT की, तो 4K तक की ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। तो ये कुछ चीजें ऑन पेपर यहाँ पर आप देख सकते हो कि आप काफी ज्यादा कंफ्यूज हो चुके हो, लेकिन आपको डेफिनेटली कहना चाहूंगा लॉन्च के बाद में कैमरा रिव्यू देखने के बाद ही आप कैमरा को लेकर कोई फैसला लो। लेकिन ऑन पेपर अभी मैं कह सकता हूं कि OnePlus 9RT का कैमरा कहीं ना कहीं आगे निकल जाता है गाइस। बात करें भाई बैटरी, कैमरा, डिस्प्ले, डिजाइन सभी के बाद में ना इन फोन्स के कुछ और डिफरेंस के बाद में, तो भाई दोनों ही फोन्स के साथ में डुअल स्टूडियो स्पीकर सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन Xiaomi 11T Pro के साथ में आपको हरमन कॉर्डन वाला स्पीकर देखने को मिलता है, पावर बाई हरमन कॉर्डन। तो कहीं ना कहीं जो साउंड के अंदर क्वालिटी होगी वो Xiaomi 11T Pro के साथ अच्छी देखने को मिलेगी। एंड गाइस यहाँ पर दोनों ही फोन्स में डुअल कार्ड स्लॉट मिलता है, दोनों ही फोन्स में 3.5 mm ऑडियो यानी हेडफोन जैक नहीं दिए गए। तो ओवरऑल कुछ यही फाइनल स्पेक्स दोनों फोन के साथ देखने को मिलते हैं। एंड फाइनली कि आपको कौन सा फोन चूज करना चाहिए इस प्राइस के ऊपर, तो मैं कह सकता हूं कि Xiaomi 11T Pro smartphone अगर OnePlus 9RT से कम प्राइस के ऊपर देखने को मिल रहा है ना, तो ये फोन काफी ज्यादा वैल्यू फॉर मनी हो जाता है, because एक लंबी चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिलती है, एक कमाल की डिस्प्ले देखने को मिलती है, आपको ठीक ठाक सा कैमरा और एक लंबी बैटरी भी देखने को मिलती है एक अच्छे डिजाइन के साथ में। तो ये स्मार्टफोन वैल्यू फॉर मनी है। लेकिन भाई अगर आपको OnePlus की ब्रांडिंग चाहिए, आपको ऑक्सीजन OS ही चाहिए, आपको थोड़ा सा अच्छा कैमरा चाहिए, तो OnePlus 9RT best हो जाता है। आप डेफिनेटली इसे अभी के टाइम पे भी चूज कर सकते हो। तो बस यार आई होप आपकी कंफ्यूजन दूर हो गई हो, तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक और कमाल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, कीप वॉचिंग, अपना ख्याल रखिए।